आज की इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने phonepe ki history को डिलीट करना चाहते हैं तो आप उसे कैसे करेंगे। आपने phonepe से किसी को पैसे भेजे हैं, हो सकता है कि आपकी वो हिस्ट्री यहाँ पर कोई सीक्रेट हो और आप उसको यहाँ पर लोगों से बचा कर रखना चाहते हैं, मतलब फैमिली मेम्बर से, और इसीलिए आप उसे डिलीट करना चाहते हैं। तो आप उसे कैसे डिलीट करेंगे आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा। और मैं दोस्तों आपको यहाँ पर बता दूं कि phonepe में डायरेक्ट हिस्ट्री को डिलीट करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है, इसीलिए अगर आप यहाँ पर डिलीट करने जाओगे तो आपकी जो हिस्ट्री है वो डिलीट नहीं होगी। लेकिन मैं इसकी जगह आपको एक सजेशन दे सकता हूँ और वहाँ से अगर आप पेमेंट करोगे तब आपकी जो हिस्ट्री है वो डिलीट हो जाएगी। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपने phonepe से कोई यहाँ पर ट्रांजैक्शन की है और आप उसको डिलीट करना चाहते हैं तो वो किसी भी हालत में डिलीट नहीं होगी, चाहे आप जितनी कोशिश कर लो। मैंने इनके कस्टमर केयर से भी बात की थी और उन्होंने मुझसे यही कहा कि मेरे पास ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट करने की कोई भी अथॉरिटी नहीं है और phonepe में ये डिलीट नहीं होती है। तो अब आगे से अगर यहाँ पर आप कोई ऐसी ट्रांजैक्शन करते हैं और आप उसकी हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हैं तब आपको उसके लिए Google Pay से करना होगा। जी हाँ दोस्तों, Google Pay में एक ऑप्शन दिया जाता है जिससे आप अपनी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं और मैंने उससे डिलीट भी किया है। तो अगर दोस्तों आप phonepe की जगह Google Pay से अपनी सीक्रेट ट्रांजैक्शन को करते हैं और उसको आप डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि Google Pay में ट्रांजैक्शन हिस्ट्री कैसे डिलीट करते हैं, जिसमें मैंने लाइव ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट करके आपको दिखाया था। तो अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं और यहाँ पर कैसे डिलीट होती है यह भी चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो जो Google Pay होता है वो जीमेल से कनेक्ट होता है, मतलब जो अपनी ईमेल आईडी आप बनाते हैं उससे कनेक्ट होता है। तो आपको इसके लिए अपने गूगल अकाउंट में जाना होता है, मतलब जिस ईमेल से आपने इसमें रजिस्टर किया है उसी ईमेल के आप गूगल अकाउंट में जाएंगे और वहाँ आपकी ये सारी हिस्ट्री स्टोर होती है। और वहाँ से अगर आप एक बार डिलीट कर देंगे तो यहाँ पर आपकी सारी हिस्ट्री डिलीट हो जाएगी जिसको आप सेलेक्ट करोगे। और इसे डिलीट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पाँच मिनट के अंदर ये सारा काम हो जाता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको थोड़ी बहुत मदद मिली होगी, जिससे नेक्स्ट टाइम आप अपनी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को अच्छे से डिलीट कर पाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ ही अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो आप उसे हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।